स्टार्ट करेंगे दोस्तों इस वीडियो को। Bank of Baroda हमारे पास में है, तो Bank of Baroda के बारे में बात करेंगे। 188.30 का जो करंट प्राइस हमें देखने को मिलता है। प्रीवियस क्लोजिंग में दो रुपये पचपन पैसे की तेज़ी जो है देखने को हमें मिल जाती है। रिसेंट परफॉर्मेंस की बात करें तो पाँच दिन में हमें जो है साढ़े पाँच परसेंट की तेज़ी देखने को इस शेयर में मिल जाती है। एक महीने की बात करें तो ग्यारह सवा ग्यारह परसेंट के आसपास की शानदार रिटर्न जो है बनते हुए हमें शेयर में देखने को मिल जाएगा। छः महीने की बात करें तो छः महीने में अट्ठाईस परसेंट का ज़बरदस्त रिटर्न जो है शेयर में बनता हुआ हमें देखने को मिल जाएगा। एक साल की बात करें तो एक साल में सड़सठ परसेंट का ज़बरदस्त रिटर्न है और पाँच साल की बात करें तो पाँच साल में चौंतीस परसेंट का रिटर्न हमें बनते हुए देखने को मिलेगा। मैक्सिमम रिटर्न की बात करें तो सत्रह सौ छियासठ परसेंट का बनते हुए हमें देखने को इसमें मिल जाएगा। तो ये एक स्टॉक ऐसा है जो कि शॉर्ट टर्म के लिए, या हम कहें मोस्ट ऑफ द बैंक्स जो भी होते हैं, जो बैंकिंग स्टॉक होते हैं, चाहे वो प्राइवेट बैंक हो चाहे वो पीएसयू बैंक हो, सब जो है शॉर्ट टर्म के लिए परफेक्ट होते हैं। लॉन्ग टर्म के लिए बैंक जो है कैरी मेरे ख्याल से किसी को नहीं करने चाहिए। कोई बड़ा बैंक है H D F C, Kotak, I C I C X, तो उनको आप जो है लॉन्ग टर्म में कैरी कर सकते हैं, लेकिन जो छोटे बैंक है उनको मेरे ख्याल से लॉन्ग टर्म में कैरी करना ठीक परफेक्ट जो है नहीं होता है। तो ये शेयर अगर हम देखें तो यहाँ पे अगर छः महीने का चार्ट देखें तो एक इम्पोर्टेंट लेवल इसमें दिखाई देगा, यानी कि टू हंड्रेड के आसपास का एक लेवल ऐसा है जहाँ पे जो है शेयर का रेसिस्टेंट हमें बनते हुआ देखने को मिलेगा। और अभी देखें तो वन एट्टी एट का प्राइस है, यानी कि रेसिस्टेंट के काफ़ी पास जो है ट्रेड अभी के समय में कर रहा है। कैंडलस्टिक पैटर्न में शेयर के चार्ट को देखें तो जैसा मैंने बताया 200 के आसपास का एक रेसिस्टेंट बनता हुआ हमें देखने को मिल रहा है। अब यहाँ से अगर हम देखें तो एक राउंडिंग बॉटम टाइप का जो है हमें बनता हुआ देखने को मिलेगा। और मेरे ख्याल से जो है इस बार अगर ब्रेकआउट देता है तो शेयर का जो नेक्स्ट टारगेट हो सकता है वो 220 के आसपास का हो सकता है ब्रेकआउट के बाद। और ब्रेकआउट नहीं देता है किसी वजह से तो भी जो है शेयर के ज़्यादा नीचे जाने की क्षमता जो है कम है, क्योंकि बैंकिंग सेक्टर जो है काफ़ी ज़्यादा बुलिश अभी के समय में हमें देखने को मिल रहा है। अब इसमें करना क्या है, देखिए बाई तो इसमें नहीं करना चाहिए। बाइंग का जो लेवल मिला था, हमें पता है शेयर जो है काफ़ी ज़्यादा हाई जा चुका था पहले ही, तो बाई का जो मौका बना था, बाई का मौका यहाँ पे हमें बना था एक सौ साठ रुपये के लेवल के नीचे। तो अभी तो बाई के लिए मेरे ख्याल से इस शेयर में नहीं जाना चाहिए। हालांकि जो इन्वेस्टर हैं वो पेशेंस रख के, चाहे वो शॉर्ट टर्म के लिए होल्ड कर रहे हो, और मेरे ख्याल से शॉर्ट टर्म के लिए ही होल्ड कर रहे हो तो ज़्यादा बेटर है। तो अभी जो है उनको होल्ड इसमें करना चाहिए। किसी वजह से ब्रेकआउट मिलता है तो आपको आ, दस पंद्रह परसेंट का और मुनाफा जो है इस शेयर में हो सकता है। बैंकिंग सेक्टर काफ़ी ज़्यादा बुलिश है और Bank of Baroda की रिसेंट परफॉर्मेंस जैसे मैंने दिखाई पिछले छः महीने में या साल भर में, तो या फिर ये पिछले एक महीने की भी परफॉर्मेंस दिखाई तो शानदार रिटर्न बनते हुए हमें देखने को मिले हैं। तो जैसा मैंने बताया ब्रेकआउट बनता है तो नेक्स्ट टारगेट जो है 220 के आसपास का इसमें हो सकता है। और यहाँ पे एक दूसरी चीज़ भी है, टेक्निकल टर्म में अगर हम देखें तो हमें जो है देखने को मिलेगा कि जो ट्रेंड लाइन इसकी चल रही है, ये जो ट्रेंड लाइन है इसको ब्रेक नहीं किया है गिरावट के बाद भी, यानी कि 160 के आसपास आने के बाद भी जो ट्रेंड लाइन है उसको ब्रेक नहीं किया है। तो अगर आप लॉन्ग पोजीशन इसमें बना के बनाई हुई है आपने, लॉन्ग पोजीशन का मतलब ये है कुछ निवेशक ऐसे भी होंगे जिन्होंने एट्टी रुपीज़ के आसपास, हंड्रेड रुपीज़ के आसपास की जो है इसमें अपनी बाई की होगी छः महीने साल भर पहले, तो उन्होंने जो है अपनी जो लॉन्ग पोजीशन बनाई हुई है तो वो मेरे ख्याल से उनको तब तक एग्जिट नहीं करना चाहिए जब तक जो है ये ट्रेंड लाइन को तोड़ के नीचे नहीं आता है, जिसके चांसेस काफ़ी कम हैं। अभी अगर क्वार्टरली रिजल्ट की बात करें तो क्यू फोर के जो नंबर्स हैं वो कंपनी के अनाउंस हुए नहीं हैं, तो जब भी कोई क्यू फोर के नंबर्स आएंगे तो एक अपडेट हमें जो है और इसके, इसका जो है मिल जाएगा। हालांकि अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो बैंकिंग सेक्टर के जितने भी दिग्गज शेयर हैं, दिग्गज कंपनियां हैं जिनकी रिसेंट परफॉर्मेंस अच्छी रही है, उनके जो क्यू फोर के नंबर्स आ रहे हैं वो नंबर जो है ज़बरदस्त आ रहे हैं, यानी कि अट्रैक्टिव नंबर्स जो हैं क्यू फोर के आ रहे हैं। तो ऐसी एक्सपेक्टेशन है कि जो Bank of Baroda का शेयर है, Bank of Baroda ये जो बैंक है, इसके नंबर्स भी मेरे ख्याल से शानदार आने चाहिए। और नंबर्स अगर शानदार आते हैं तो फिर बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि जो ये यहाँ पे हमें ब्रेकआउट देखने को इस लेवल पे जो रेसिस्टेंट बन रहा है 200 के आसपास का, वो ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है। कंपनी के रिसेंट नंबर्स की बात करें तो पिछले कई क्वार्टर से लगातार हमें कंपनी के नंबर इंक्रीज होते हुए, बैंक के नंबर इंक्रीज होते हुए नज़र आएंगे। पिछले क्वार्टर में दिसंबर 2022 यानी तीसरे क्वार्टर में रेवेन्यू जो रहा है चौबीस हज़ार के ऊपर का रहा है। उससे पहले बाईस हज़ार का रेवेन्यू था, उससे पहले उन्नीस हज़ार नौ सौ का, फिर उन्नीस हज़ार, फिर अट्ठारह हज़ार, सत्रह हज़ार, यानी कि लगातार सितंबर 2021 से कंपनी के जो नंबर्स हैं वो इंक्रीज हो रहे हैं। और जो प्रॉफिट है, प्रॉफिट भी कहीं ना कहीं हमें जो है बढ़ता हुआ कंपनी का देखने को मिल रहा है। नेट प्रॉफिट की अगर हम कंपनी के बात करें तो पिछले तीन क्वार्टर से लगातार कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो इंक्रीज हो रहा है। उन्नीस सौ बयालीस, तैंतीस सौ बयानवे और तैंतालीस सौ छप्पन, यानी कि पिछले तीन क्वार्टर से बढ़िया परफॉर्मेंस बैंक की हमें देखने को मिली है। और सेम चीज़ जो है हमें कंपनी के चार्ट पे भी देखने को मिल रही है। उसके अलावा अगर हम रेवेन्यू की बात करें एनुअल बेसिस पे तो यहाँ पे भी हमें जो है शानदार परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। बैंक की जो सालाना परफॉर्मेंस है, इसको अगर देखें तो छोटी मोटी गिरावट को अगर निकाल दे तो कंटिन्यूसली बैंक के जो नंबर्स हैं वो हमें इंक्रीज होते हुए देखने को मिलेंगे। अभी तीन क्वार्टर का जो रिवेन्यू है वो छियासी हज़ार करोड़ के आसपास का देखने को मिल रहा है। इस क्वार्टर के नंबर्स अगर ऐड हो जाते हैं तो ये जो नंबर है एक लाख करोड़ के आसपास जो है मेरे ख्याल से जो रिवेन्यू है वो पहुँच जाना चाहिए। और नेट प्रॉफिट अगर हम देखें तो नेट प्रॉफिट भी करंट ईयर का तीन क्वार्टर का ग्यारह हज़ार सात सौ तैंतालीस करोड़ के आसपास का देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे भी जो है नेट प्रॉफिट के मामले में भी पिछले साल के जो नंबर्स हैं, यानी कि आठ हज़ार करोड़ का जो नेट प्रॉफिट है, उसको कहीं ना कहीं इस साल के जो नंबर्स हैं वो बीट कर सकते हैं और आगे जो है निकल सकते हैं। तो अगर एनुअल बेसिस पे भी देखें तो पिछले लगातार चार सालों में कंपनी के नंबर्स जो हैं इंक्रीज होते हुए हमें देखने को मिलेंगे, नौ सौ इक्यासी, सोलह सौ बीस और सात हज़ार नौ सौ तैंतीस और ग्यारह हज़ार सात सौ तिहत्तर। इसमें जो है फोर क्वार्टर के नंबर ऐड हो हो जाएँगे और यहाँ पे जो है ये जो नंबर्स हैं पिछले तीन साल के जो नंबर्स हैं उनसे जो है आगे निकल जाएँगे। उसके अलावा सेल्स ग्रोथ की बात करें तो पिछले दस साल में नौ परसेंट, पाँच साल में ग्यारह परसेंट, तीन साल में बारह परसेंट और करंट ईयर के ट्वेंटी परसेंट, यानी कि रिसेंट परफॉर्मेंस दिखाता है हमें। रिसेंट परफॉर्मेंस जो है शेयर की गजब की रही है। सेम चीज़ हमें प्रॉफिट के मामले में भी देखने को मिलेगा। टेन ईयर में चार परसेंट का हमें कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ देखने को मिलेगी। फाइव ईयर में thirty five, three year ninety three और टी टी एम यानी करंट ईयर की वन ट्वेंटी नाइन परसेंट देखने को मिलेगी। कहने का मतलब ये है कि ये जो नंबर हैं जितना हम शॉर्ट टर्म में जा रहे हैं उतने नंबर जो है हमें बढ़िया देखने को मिल रहे हैं। सी ए जी आर की बात करें तो लॉन्ग टर्म के लिए उन स्टॉक में जाना चाहिए जिनका सी आर जो है more than twenty five percent हो टेन ईयर का। तो यहाँ पे जैसे मैंने बताया शेयर शॉर्ट टर्म के लिए परफेक्ट है। सेम चीज़ हमें सी ए जी आर में भी जो है देखने को मिलती है। तीन परसेंट का ten year C A G R है। उसके आगे जैसे ही टाइम कम हुआ पाँच ईयर का सी ए जी आर पाँच परसेंट है, तीन ईयर का सी ए जी आर छप्पन परसेंट, एक साल का सी ए जी आर छियासठ परसेंट। तो यहाँ पे भी जो है हमें शॉर्ट टर्म में नंबर इंक्रीज होते हुए देखने को मिल रहे हैं। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो रिटर्न ऑन इक्विटी भी हमें जो है शॉर्ट टर्म में, यानी कि जितना टाइम कम जाएँगे उतना जो है हमें इंक्रीज होती हुई देखने को मिलेगी। लास्ट ईयर का रिटर्न ऑन इक्विटी देखें नौ परसेंट है, तीन साल का देखें चार परसेंट, पाँच साल का तीन परसेंट और दस साल का चार परसेंट हमें देखने को मिल रहा है। कहने का मतलब ये है कि recent performance bank of Baroda की ज़बरदस्त रही है, तो जो भी निवेशक हैं मेरे ख्याल से उनको जो है अभी के समय में होल्ड करना चाहिए। और बाई तो मेरे ख्याल से ऐसे लेवल पे करना अभी के समय में सही नहीं होगा, क्योंकि बाई जब करें जब आपको डिप का मौका हो, अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए बाई कर रहे हैं और शॉर्ट टर्म के लिए ही बैंक को जो है, जो Bank of Baroda है शॉर्ट टर्म के लिए ही मेरे ख्याल से जाना चाहिए। तो जब डिप हो तब आप बाई करें। हालांकि जो निवेशक हैं कंटिन्यूसली होल्ड करके चल सकते हैं, क्यू फोर के नंबर्स का वेट कर सकते हैं।